नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज में आप सब के लिए बहुती 54 वीडियो लेकर आया सुबह सुबह मनी मन बोलें कि एक शब ना बीमारी ना शत्रू ना तंगी और ना ही तो 100% हर चीज होगी आपकी मूठी में दोस्तों धन एक ऐसी चीज है जो जिस व्यक्ति के पास भी होता है उसे हर जगा मान सम्मान की प्राप्ती होती है जब किसी व्यक्ति के पास धन नहीं होता है तो ऐसे व्यक्ति के अपने लोग ही उसके अपने सस्त्रू बन जाते हैं और उसके साथ सत्रू जैसा वेवार करने लग जाते हैं हर एक चीज पैसे से ही इस दुनिया में आती है इसलिए धनका होना बेहत आवशक है जै बजरंग बली की दोस्तों आपका हमारे इस चैनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तों सुब्य का समय बहुत ही जादा खास होता है काफी लोग इस बारे में नहीं जानते लेकिन सुब्य के समय आपकी अंदर एनरजी स्टेट बहुत ज्यादा होता है जिससे आप अपनी और सुक्सम्रदी को आकर्षित कर सकते हैं लेकिन काफी लोग इस बारे में नहीं जानते अगर आपके जीवन में बहुत ज्यादा परिशानी चलती रहती है हर दिन आप बह कुछ अच्छा चलने लगेगा और आपकी सभी परिशानिया दूर होने लगेगी इसके साथ ही आपको धन प्राप्ति के नए-ने मार्ग भी मिलने लगेंगे काफी लोग इस समस्या से परिशान रहते हैं कि उनका व्यापार बिलकुल भी नहीं चलता या फिर नोकरी नहीं इससे आपके जीवन में कितने सुकत बदलाव आते हैं यदि आपके और सुक्सम्रदी अकर्शत होने लगती है तो आप हमें कमेंट करके जुरूर बताएं इस परियोग को करने से आप अपने अंदर एक गजब के बदलाव को महसूस करने लगेंगे आपके आसपास की एनर प्राप्त करने में मदद करता है सुक्सम्रदी वाले चीजे आपके और खुदी आकर्शित होने लगती है आपके आसपास की एनरजी बहुत जादा प्रोजिक्रिक हो जाती है तो दोस्तों इस परियोग को करने के लिए आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा जो आपको सबसे पहले अपने हाथ देखने चाहिए और दोनों हाथों के हतेलियों को मिलाकर जो आदा चांद बनता है उसको देखकर आपको हमेशे अपने चेहरे पर लगा लेना चाहिए ऐसा करने से कैसा भी टेंशन आपकी जीवन में चल रहा हो वह बहुती चल्दी दूर ह हो जाता है और आपकी किसमत चबंगने रखती है आपके आसपास की एनर्जी तो पोजिटिव होती ही है इसके साथ ही आपको मिलते हैं ऐसे भरपूर फाइदे जो आपने कभी सोच से भी नहीं थे ऐसा करने से दोस्तों आपको साथ में एक मंतर का जाब भी करना चाहिए य सिर्फ आपको ओम श्री मंतर का जाब करना है कोई भी आपके जीवन में परिशानी है या कोई भी चिंता है तो वह आप इसको ध्यान रखें कि वह आपसे बिल्कुली दूर हो जाएगी उस समय बहुत ही सुबह के समय बहुत ही ज्यादा पोजिटिव एनर्जी होती है इसल दोस्तों आपको ध्यान लखना है कि जब भी आप शोकर उठते हैं तो सबसे पहला तार्य आपको यही करना है अगर आप पांत मिंट तक इस बीज मंतर का जाब करते हैं तो आप इसके फाइदों को देख कर दंग रह जाएंगे जिससे कितने ज्यादा फाइदे आपको मिल करना है इस प्रकार हमने आपको बताया है सुबह उठते ही सबसे पहले कार यही करना है अगर आप दो मिनिट या पांस मिनिट तक इस मंतर का जाब करते हैं के बात उठते हैं तो पूरा दिन आपके आसपास एनर्जी पॉजिटिव रहती है और सुक समर्दी बनी रहती है आप क्योरा करशित होने वाली सभी चीजें आपको हमेशा सुकत प्रणाम देती हैं लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपको जाब करेंगे तो लगाता कई दिनों तक आपको इसका जाब करना होगा ऐसा करने से बहुत जादा जल्दी आपको उन सभी प प्रणाले जिससे आपको भर्पूर फाइदा मिल सकें दोस्तों क्योंकि जब भी आप सुबह उठते हैं या फिर सोते हुए होते हैं तो आपके आजपास जो एनरजी होती है वह आपको पोजिटिविटी से दूर रखती है इसलिए आपको इस प्रकार करने से पोजिटिव आपके हरी कमेंट का प्रयाज करें की प्रयाशन करें कि वीडियो के हमारी के ज्ञान करने जूरू पराफ होई होगे जोस्तों करें तो आपके लिए जींसे त Crisp में बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमे जीवाद दोस्तों आज के लिए के वले इतना ही कल फिर आप से मलाकात होगी तब तक के लिए देजाता धन्यवाद कमेंट बोक्स में लिए जै बज़ रखेंगे